नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
देश के तीसरे सबसे अधिक आबादी वाले शहर बेंगलुरु में जल संकट गहरा गया है। इस कारण वहां रहने वाले करीब एक करोड़ चार लाख लोगों में से एक वर्ग वैकल्पिक समाधान तलाशने के लिए मजबूर है। कई लोग शहर से पलायन करने लगे हैं। दूसरी ओर जो लोग घर खरीदना चाहते थे वो अपना मन बदलने लगे हैं। इस बीच बेंगलुरु वाटर सप्लाई बोर्ड ने बुधवार को पीने के पानी का स्विमिंग पूल में इस्तेमाल करने पर बैन लगा दिया है। बोर्ड ने कहा कि अगर नियम का पालन नहीं किया तो पाँच हजार रुपये का जुर्माना लगेगा। इसके अलावा संस्थाओं, हाउसिंग सोसाइटी, कंपनियों और लोगों ने भी संकट के हिसाब से ढलने और पानी बचाने के उपायों पर काम शुरू कर दिया है। लोग नलों पर पानी बचाने वाले उपकरण लगाने से लेकर हाथ और बर्तन धोने के लिए केन का इस्तेमाल कर रहे हैं। कई हाउसिंग सोसाइटी ने सुबह और शाम को चार घंटे तक पानी की सप्लाई बंद कर दी है। सोशल मीडिया पर राज्य के सीएम सिद्धारमैया से IT कंपनियों के लिए वर्क फ्रॉम होम अनिवार्य करने की गुहार लगा रहे हैं ताकि शहर में या उसके बाहर घर जाकर इस परेशानी से निजात पा सकें। कोचिंग सेंटर्स और स्कूल ने बच्चों को स्कूल आने के बजाय घर से ही क्लास लेने की सलाह दी है। एक अन्य तकनीकी विशेषज्ञ दीपक राघव ने बताया कि वो कोलकाता से आए हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें हर हफ्ते छह हजार लीटर पानी के लिए पंद्रह सौ रुपये का भारी भुगतान करना पड़ता है क्योंकि किराए के घर में ट्यूबवेल सूख गया है।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।